IPL team Chennai Super Kings के खिलाड़ी suresh Raina की उनकी शानदार बल्लेबाजी के कारण बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है। इसके अलावा Raina को खाना बनाने बहुत पसंद है और उन्होंने अक्सर घर पर खाना बनाते हुए अपनी तस्वीरें साझा की है। 23 जून 2023 को Raina ने सोशल मीडिया पर घोषणा की कि उन्होंने एक रेस्टोरेंट खोला है। सच में अद्भुत! ये रेस्टोरेंट भारत में नहीं है बल्कि यूरोपीय देश में है। ये Netherland के Amsterdam में है। Raina ने खूबसूरत शहर में रेस्टोरेंट खोला है। उन्होंने अपने नए रेस्टोरेंट का नाम Raina Indian Restaurant रखा है। उन्होंने Instagram पर एक तस्वीर के साथ घोषणा की जिसमें Raina restaurant के शेफ के साथ खड़े थे। फोटो वायरल होने के बाद कई लोगों ने बधाई संदेश पोस्ट किए। Raina ने अपने पोस्ट में लिखा, खाना बहुत ही स्वादिष्ट है। Raina restaurant में उत्तर भारत के समृद्ध मसालों से लेकर दक्षिण भारत की सुगंधित करी तक का खाना उपलब्ध है। इसमें चिकन कबाब, पानी पूरी, सेव पूरी, आलू चाट आदि होंगे। इसमें देश के विभिन्न हिस्सों के व्यंजन होंगे। अद्भुत! मेन्यू में सबसे सस्ती डिश की कीमत एक दशमलव उनचास यूरो यानी एक सौ बत्तीस रुपये है। मेनू में सबसे सस्ता व्यंजन रायता है, जबकि सबसे महंगा व्यंजन है तंदूरी लॉबस्टर। इसकी कीमत साढ़े चौबीस यूरो यानी दो हज़ार एक सौ तिरासी रुपये है। यहाँ कई महंगे व्यंजन हैं, अगर आपका मन है इन्हें खाने का तो आप वहाँ जा सकते हैं। इसके अलावा Raina के पास कई विज्ञापन भी है। आईपीएल में उन्हें कमेंटेटर और विश्लेषक के रूप में चुना गया है। Raina ने माते नामक एक बेबी केयर ब्रांड की सहस्थापना भी की है, जो बच्चों की देखभाल के लिए रसायन मुक्त और आयुर्वेदिक उत्पाद बेचता है। उन्होंने सही कॉइन नामक स्टार्टअप कंपनी में भी निवेश किया है, जो क्रिप्टो करेंसी के संबंध में समाचार प्रकाशित करती है। कितना मेहनती आदमी है।